RRB ALP technician के CBT 2 exam के रिवाइज रिजल्ट में बहुत बड़ा उलटफेर हुआ है, जिसकी वजह से CBT 2 revise result को फिर से संशोधित करने की मांग कर रहे छात्र। 7 गलत सवालों पर बहुत बड़ा विवाद हुआ है, जिसकी वजह से रेलवे भर्ती बोर्ड के अध्यक्ष ने बहुत बड़ा बयान दिया है। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हुए देख लेते पूरी जानकारी इस वीडियो में फटाफट से। अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स को चेक करें, जहां पर आपको ALP के साइको टेस्ट की बुक की लिंक मिल जाएगी, जहां से आप ALP के साइको टेस्ट के लिए बुक आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। तो और दोस्तों इस बुक के माध्यम से 100% गारंटी आपका सिलेक्शन हो जाएगा असिस्टेंट लोको पायलट के पदों के लिए। जय दोस्तों बहुत बड़ी खबर आई है, लोको पायलट के नतीजे जारी, कई सवालों पर उठा विवाद, दूसरे बार में भी रिजल्ट में नहीं हुआ सुधार। दिया दोस्तों बहुत बड़ी खबर आई है, जैसा कि आप सभी को बताएं RRB ने ALP के CBT 2 exam का रिवाइज रिजल्ट जारी कर दिया, लेकिन रिजल्ट में काफी सारी महागड़बड़ी का मामला सामने आया है। रेलवे भर्ती बोर्ड ने 7 ऐसे प्रश्नों को भी शामिल कर लिया है जिसके उत्तर के तौर पर एक से अधिक विकल्प को भी सही माना गया, जबकि परीक्षा नियम के तहत वस्तुनिष्ठ प्रश्न के दिए गए 4 विकल्पों में केवल एक ही सही होता है। यदि ऐसा नहीं होता है तो उस प्रश्न को विलोपित कर दिया जाता है और उसके बाद मेरिट लिस्ट बनती है, लेकिन भर्ती बोर्ड ने ऐसा नहीं किया है। ट्रेड वाले पेपर में 7 ऐसे प्रश्नों को भी मेरिट लिस्ट में शामिल कर लिया गया है, जिसमें दिए गए एक से अधिक विकल्प भी सही है। रेलवे की इस लापरवाही की वजह से सैकड़ों उम्मीदवार मेरिट लिस्ट से बाहर हो गए, जो पास अभ्यर्थी थे उन्हें फेल कर दिया गया है, जिसकी वजह से छात्रों में काफ़ी ज़्यादा आक्रोश है। क्या आपके साथ भी यही हुआ है? इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में टाइप करके आप बताएं। जी दोस्तों रेलवे ने उक्त प्रश्नों को सही मानकर प्रावीण्य सूची तैयार कर दी और रिजल्ट निकाल दिया, जिसकी वजह से लाखों अभ्यर्थियों के साथ बहुत बड़ा खिलवाड़ हुआ है। दूसरी बार भी नहीं हुआ सुधार। पहली बार जब RRB Bilaspur ने ALP का रिजल्ट जारी किया तो बड़ी संख्या में आपत्ति दर्ज कराई गई। इसके बाद पहले परिणाम को निरस्त कर दिया गया और फिर दूसरी बार रिजल्ट जारी किया गया है, लेकिन इस बार भी पूरे मामले को हल नहीं किया जा सका है और सैकड़ों उम्मीदवार कोर्ट जाने की तैयारी में लग चुके हैं। दोस्तों यहाँ पर साफ साफ बताया गया है कि सैकड़ों उम्मीदवार कोर्ट जाने के लिए मजबूर होंगे। बता दें कि RRB Bilaspur ने 2000 पदों के लिए 21, 22 और 23 जनवरी को 3 पालियों में ऑनलाइन एग्जाम का आयोजन किया था। दोस्तों दीपक गुप्ता जो कि चेयरमैन है RRB Bilaspur board के, जिन्होंने कहा है कि ALP के रिजल्ट को दूसरी बार बेहतर जांच पड़ताल के साथ जारी किया गया है। यदि इस बार भी कोई खामियां है तो इसे फिर से रिवाइज यानी चेक किया जाएगा। यहाँ पर उन्होंने साफ साफ बताया है। दोस्तों आप इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में अपने सुझाव दीजिए कि क्या संशोधित रिजल्ट फिर से जारी होना चाहिए। और दोस्तों अगर आप ALP के साइको टेस्ट की तैयारी कर रहे हो तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स को चेक करें, जहां पर आपको ALP के साइको टेस्ट की बुक की लिंक मिल जाएगी, जहां से आप ALP के साइको टेस्ट की बुक आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं।